दरिद्र वो नहीं होता जिसके पास पैसा नहीं हो, करोडों रुपिया रखने वाला भी दरिद्र हो सकता है, कब अगर उसके भीतर संतोश न हो, संतुष्टी न हो, आज कल बहुत कम ऐसे मिलेंगे जो धनवान होंगे, वैसे तो धन बहुत है, लेकिन भीतर से संतुष्टी नहीं है, बड़े-बड़े धनवानों को माफ करना कोई ऐसा न सोचे, पर बड़े-बड़े धनवानों को ही सबसे जाधा रात को नीद नहीं आती, नीद लेने के लिए उनको भी डॉक्टर से जा जाके टेबलेट लानी पड़ती है, बड़िया एसी चल रहा, पंखा चल पर नीद नहीं संतोश नहीं आज ये पालिया अब वो पाना है और पाते पाते ये जो दौड है न ये कभी खतम नहीं होती जिसके पास जो नहीं वोई पाने की इच्छा बज लगी पड़िया उसी की दौड में लगा पड़ा जब पैदल चल रहे थे नंगे पाओं तो मन कर सकता था है बगवान इक सायकल देदे जुझान जैक ली टो फिर मन किया बगवान एक है के साइकल में तो महनत लगती स्कूटर दे दे, भगवान ने स्कूटर दे दिया, भगवान अब स्कूटर नहीं, अब तो ब्रूम ब्रूम वो वाली बाइक चाहिए, जो गली से निकलें तो सवरा मौला देखे, इस शर्मा जी का बेटा निकल रहा है, सो भगवान ने वो दे दी, अब भगवान ये दो पईया वाली नहीं, अब तो चार पईया वाली चाहिए, बारिश होती है, तुफान आता है, तो उसमें बढ़िया डिब्बी में पैक हो जाते हैं, चार पईया वाली मारूती दे दी, नहीं नहीं भगवान अब तो मारूती यह तो मॉडली खतम होगे, आप तो भगवान बढ़िया सी कोई लगजरी गाड़ी दे दे, भगवान ने वो लगजरी गाड़ी भी दे दी, अब भगवान अब हमको तुम चार्टर प्लेन दे दो, और उस प्लेन में भी बैठ करके वहाँ क्या लगता है, जब कोई लंबी फ्लाइट होती है न, बारहे चौदा घंटा के और उसमें आदमी कुर्सी पर ऐसे बैठा रहता है, तो ज़ाग करके खिड़की से नीचे देखता है न, लोगों को पैदल चलते हुए, तो मन में आता, काश भगवान हम भी ऐसे, नंगे पाउं घास पे पैदल पैदल चलक जिसके पाल जो नहीं है, उसको पाने की चाहव में, और वही दरिद्र है, सुदामा जी दरिद्र नहीं थे, क्योंकि था नहीं, एक रुप्या भी इनके पास, पर जब इनसे पूछा जाता, कि भीया सुदामा कैसे हो, तो बड़े खुश हो के कहते, प्रभू की बड़ी पाकर रखी है, कैसे दरिद्र हो गए सुदामा जी, सुदामा से बड़ा तो कोई धनवान नहीं हो सकता, सुदामा जी एक ब्राह्मन का जो नियम होता है, उस दाइतों को निभाते हुए अपना जीवन व्यापन कर रहे थे, एक बार इनकी पतनी सुशिला, जो बड़ी ही भागवत थी, भगवान की भक्ती करने वाली थी, हाँ, सुदामा बराबर नहीं थी, लेकिन भक्ती हिर्दय में थी, सुदामा जी से निवेदन किया है नाथ, कृष्ण आपके मित्र है, द्वारी का धीश आपके मित्र है, ऐसा मैंने सुना है, तो आप अपने मित्र से जा करके एक बार कुछ मांग क्यों नहीं लेते, क्या घर की जो दशा है वो आप से छुपी है, एक बार जा करके भगवान से मांग लीजे, शुदामा जी महराज मांगने के विरोध में थे, क्योंकि भक्ती में मांग नहीं होती, लेकिन फिर भी दर्शन के लालत से चले गई, थोड़ा चावल की पोटली बगल में दवा करके सुदामा द्वारिका की ओर जाते हैं, मारग में जितनी बाधाय आई, सब को पार करते करते शी सुदामा जी, भगवान की द्वारिका पहुँच गए, द्वारिका में भगवान के द्वार पालों ने कहा कि हम भगवान को स सूचना देकर क्या आते हैं और सूचना जैसे भगवान तक पहुझी भगवान को जैसे पता लगा ख़वर लगी की मेरा मित्र दवार पर मिलने आया है द्वारी-क अधीश भगवान अपना वैइभव अपना नाम अपना पद सब भूल गए कि हम द्वारीक.ाधिश और शीद्वारी का दीश भगवान नंगे पाउ भागे भागे दोडे दोडे गए और जाकर के सुदामा को अपने गले से अपने कंट से लगा लिया दोनों मित्रे एक दूसरे के गले लगके खुब रोए खुब रोए आज तक ऐसा स्वागत द्वारिका में किसी का नहीं हुआ जो स्वागत भगवान ने आज सुदामा का किया सारी द्वारिका देखती रह गई ऐसा भी होता है लेकिन धक्त वर्चल भगवान है कुछ भी कर सकते हैं भगवान ने सुदामा की चरंद होए अपने अश्रू से आखो के आशो से चरंद हो करके सुदामा की काक में दवी हुई पोटली चावल को लिया चावल प्रशाद ग्रहन किया सब रानियों में थोड़ा थोड़ा प्रशाद बाटा दोनों मित्र का मिलन हुआ भगवान ने कुप प्रियास किया कि सुदामा कुछ मांगे कुछ मांगे पर कुछ न मांगा सुदामा कुछ न मांगा और भगवान ने सुदामा को वो दे दिया जो मांगने पर कभी प्राप्त नहीं होता है सदा सदा के लिए जब जब कृष्ण द्वारी काधीश का नाम आएगा तो सुदामा का नाम साथ में यादाएगा इससे बड़ी कृपा कोई हो सकती है ये बिन मांगे मिलता है मांगने पर नहीं मिलता तो सुदामा जी थोड़ा समय रुख करके फिर वापसी करते अपने गाउं आते है गाउं में बड़े-बड़े महल सब सुदामा जी को दिखे प्राप्त हुए पर उसकी कोई खुशी नहीं है सुदामा जी को और संतोश के साथ भजन करते करते शी सुदामा जी ने भगवान को प्राप्त कर लिया इस प्रकार भक्त और भगवान का ये सुन्दर चरित्र पड़े ही संग्षेप में हम सभी ने श्रवन किया बोले शी सुदामा जी महराज की द्वारी का धीश की ऐसे भक्त वच्छल भगवान अपने भक्तों पर क्रपा करते हुए अपने यदवनशी बालकों को भगवान ने उपदेश भी दिया कि कभी ब्रहमणों का अपमान नहीं करना संतों का अपमान नहीं करना संत अपराध पूरे कुल को नश्ट कर देता है लेकिन ये बात जामवती पुत्र साम्ब और कुछ यदवन्शी बालक घूल गए और उन्होंने एक संत काजा करके अपमान किया जिसके शाप से यदवन्श का धीरे-धीरे नाश हुआ शी भगवान भी प्रभाश शेत्र में जाकरके उधव जी को उपदेश देते हुए अपने स्वरूप को भागवत जी में समाते हैं और इस धर्ती प्रत्वी का छोड़ करके अपनी लीला को विराम करके प्रभू अपने भगवत धाम में प्रवेश्ट हो जाते हैं प्रभू की ये प्रित्वी की जो धर्ती की लीला है वो विराम लेती है शुक्देव जी महराज ये कथा परिक्षित तो सुना रहे हैं सूत जी ये कथा नैमी शारन्य में 88,000 रिशियों को श्रवन करा रहे हैं अंत में भगवान के कुछ और भक्तों की कथा सुनाते हैं भगवान के कवतार हैं शिदत्तात्रे भगवान भगवान दत्तात्रे की कथा आई दत्तात्रे भगवान ने कितने गुरु बनाए पता किसी को 24 गुरुदारन की अब ये दत्तात्रे घगवान का उधारन लेकर करके कई लोग अपने भी गुरु बदलते रहते आज ये वाला पसंद आगया आज ये रख लिया कल हो वाला पसंद आगया तो दत्तात्रे भगवान ने कैसे गुरु बनाए सिक्षा गुरू बनाएं सिक्षा गुरू 24 नहीं 24,000 भी हो सकते हैं सिक्षा तो किसी से ले लो जो अच्छी बात लगी इसने कोई अच्छा काम किया ही हमारा गुरू सिक्षा गुरू कितने भी हो सकते हैं पर मंत्र दिक्षा देने वाले गुरू एक ही होते हैं ये नहीं बदले जाते हैं गुरू एक जीवन भर एक ही गुरू के आश्रित शिष्ष को रहना चाहिए हाँ अगर किसी की दिक्षा गडवडी में हुई है ये नहीं पता संप्रदाय कौन सा है मंत्र कौन सा है तब अलग विधान है अनित्था अगर आपके संप्रदाय के कोई गुरू है मंत्र आपको प्राप्त हुआ है तब फिर आपको गुरू बदलने का कोई अधिकार नही ऐसा नहीं होता, एक गुरु जीवन में बनता, सोच समझ के बनाई, कहता है गुरु बनाओ जान के, पानी पियो जान के, तो गुरु पहले तो खुब जान विचार कर लो, गुरु बनने योग है नहीं, हम शिश्य बनने योग है नहीं, पर जब गुरु बन जाए उसके जा सकती है